नमश्कार दोस्तों केसे हैं उम्मीद करता हूं हर बार दस्वस्त होंगे हमारे वीडियो के इंतिजार हूंगे तो नया जो वीडियो आया है इस बार आपके लिए वेकिनसे लेकर आया है हिंदुस्तान और गनिक कैमिकल्स लिमिटेड एच ओव सी वैसे इसको फोल लेकिन ए यहां पर काम करती है 500 से ज्यादा यूनिट वगरा इसकी है ताराम से आप इस वेबसाइट को देखिएगा आई होसी लेंडिया.com यहां पर जा सकते हैं आप इसके बारे पर जानकारी पूरी पराप्त कर सकते हैं बेसिकली नाम से पता लग रहा है कि यह एक कैमिकल लिमिचेड है केमिकल से रिलेटेड आपकी यह किया कंपनी आपकी यह आपकी है चलिए बात करते हैं Vacancy के लिए Career button यह Home page होगे यहाँ पर Career button पर जाना है New opportunity पर क्लिक करोगे यहीं पर आपका आजाए Current Job openings यह जैसे ही आप Job openings पर क्लिक करते हो यहीं पर आपके यह इस प्रकार से Vacancy के बारे में detail निकल जाती है एक बटा 2024 इस पर आपको क्लिक करना है Download button है यारे कि आपका PDF यहीं से download जाएगा Click here to view vacancies and apply यहीं से apply करने का button भी यहीं पूरी detail वगड़ा सब मिल जाएगी इसके बारे में पर सबसे last में apply कैसे करेंगे उसके बारे में हम last में बात करने हैं वीडियो को जीतना उसके शेर करना लाइक करना और एच्गोड क्लासी यूट्यूब को सब्सक्राइब जरो कर लेना अब फिलाल जो वेगिन से निकल कर आई उसकी हम तैयारी नहीं कराते हैं यारे किसकी कराते हैं फटाफट से आप यह पता लगा लो तो यह एच्गोड क्लासीस पर CSR NET, GATE और PGT लेवल की जो chemistry online को जो एक्जाम होते हैं उनके ही हम यहां पर तैयारी कराते हैं फिलाल अगर आप इन में से कोई तैयारी आप कर रहे हैं चाहें वो CSR NET, June 24, December 24 या फिर GATE 2025 के एक्जाम के तैयारी कर रहे हैं या फिर आप PGT लेवल यारे कि 1st ग्रेड लेवल के अगर RPC, D, SSB, UP, KVS, NVS या फिर EMRS, MP, जारकन या 36 गड़ यह जो PGT एक्जाम से हैं जो पर 1st ग्रेड एक्जाम हैं अगर आप इन में से किसी की तैयारी कर रहे हैं तो भाईया आपकी पास HGOL classes तैयारी करने के लिए सुनारा मोगा है कि Republic offer जो है उस पर 30% discount आपको दिया जा रहा है केवल एक दिन बच्चा है त्यान रख लेना अगर आप इन में से किसी की तैया करके अपना सेलेक्शन सुनेशित करना चाह रहे हैं आप जिस भी एक्जाम के तैयारे कर रहे हैं वो कोर्स आप जोहन के बस ध्यान रखना के वल एक दिन बचाए 30% discount के लिए क्लेर रहा है मतलब एंडिंग सून और इसके अलावा इसके अलावा आपके लिए एक बहुत ही फ्री आपको कोर्स मिलेंगे फ्री का मतलब फ्री एक रुपया खर्च नहीं करना यह छे अलग अलग कोर्से आपको यहां पर मिल जाते हैं जिसमें नेट पीजीटी लिएवल के अलग अलग कोर्से जिसमें वीडियो लेक्चर के एक प्लस 650 और नोट्स के लिए पीवा के कोई एक्जाम आपका एक भी एक्जाम टार्गेट है तो भाया इसको जोइन कर लेना हरी अप कंडिशन में हैं मतलब एक दिन आपका बचा हुआ है और इस पर 30% डिसकाउंट है जो बहुत जल्दी यहां पर खतम हो जाएगा फिर रेगुलर प्राइस पर आपको को जोइन मिलेगा मतलब आप पर्मानेट जोब यहां पर आपको गौवर्मेंट जोब मिले जाएगी पोस्ट का नाम दिया हुआ है भाया सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर जैसा कि आपने थमनेल पर पढ़ लिया होगा ध्यान रखिएगा यहां पर केवल मेल केंडेट नीड टो एपल है और क्वालिफिकेशन किस प्रकार की होनी चाहिए डेगुलर फुल टाइम कोर्स मतलब आपने मसी रेगुलर तरीके से किया हुआ हो है ना तब जाकर आप इस पर एप्लाइ कर पाएं यहां पर किसी प्रकार के एक्स्पिरिंस मेंशन नहीं किया है जैसे आप और भी वेक क्लियर हो रहा है ठीक है आगे बढ़ते हैं ओके यहां पर जो SSC SSO याने की सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर की पोस्ट निकल कर आती है भाईया वह एक पोस्ट है वह भी कैटेगरी कौन सी है ऐसी कैटेगरी क्या आप यूं मत कहना एक पोस्ट के लिए वीडियो बनाया ना का काई यह वैकनसी इस प्रकार के डिपार्टमें निकलती ही बहुत कम यह देख लो साथ पोस्ट केवल आट वेकनसी के साथ पोस्ट है ट्ला पेटन से उन daar से एक से एक सींवार एक यहां है उनुनी कर्म किडरी बना−द के दैखना पूरा देला फीर बन कोई अच्छे से पढ़ लेना एज लिमिट की बात करें तो आपर यहां पर थर्टी इयर आपको दिया हुआ है बागे आप अगर कैटेगरी के वाइस भरते हैं तो कैटेगरी वाइस आपको गवर्मेंट नॉम्स के कोडिंग यहां पर रिलेक्शेशन आपको मिल जाना है पेश्क चलते हैं या उनके प्रोजेक्ट का अगर चल रहे हैं तो वहीं पर आपकी पोस्टिंग हो सकती है भाईया कलेर है अब यहां पर इन्हों ने पोस्टिंग यह जो पोस्ट लिखे इस पोस्ट के आगे एक प्रिग्राफ लिखके दिया है इस प्रिग्राफ में वास्ते में केटिगरी आपके पास हो सकती है वो कंडिशने और नहीं यहां पर मेंशन की है तो भाईया अगर आपके पास इस परकार का कोई भी experience वगरा है या आप इन से किसी भी तरह से related है काफी लंबा दिया है तो आप एक बाग किसी government job में है अगर आप वहाँ पर किस परकार से related है पोस्ट qualification experience अगर आपके पास इना लार्ज industry प्रिफरेबली chemical department हो गया या फिर आपका petrochemical हो गया या फिर refinery plant हो गया अगर इमेंसे भी कोई experience आपके पास है तो आप इस पर apply कर सकते हैं अगर आप उरड़ी है या आपके पास पहले से इस परकार का कोई अनुबहु अगर है अनुबहु की क्या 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 के टेगरी है वो अपना आगे देख लेते हैं एक बार qualification experience के base पे है मतलब यहाँ पर कोई exam अगरा फिलाल रहेगा सीरिस्टी qualification और experience इस बेस पे आपके यहाँ पर बुलाए जाएगा है ना इंडिया नेशनल से मनलब किसी भी स्टेट से बिलाओं करते हो आप इस पर अपलाए कर सकते हो eligibility criteria qualification experience age इसका जो criteria दिया है वो दिया है एक जन्वरे दोजाट चोईस से पहले-पहले जो मांगा है वो सब कुछ complete होना चाहिए regular check their email अपने जो form बटसर में जो आप email ID लगाओगे उसे आप regular check करते रहे selection process के अगर बात करे बाईया तो वो यहाँ पर document verification करके भी हो सकता है आपका selection को test conduct करवा दे या फिर interview रखवा दे आरे बात समझ में इसके base पर आपको यह बुलाएंगे इसलिए वो interview होगा test होगा या फिर document verification कब होगा एक तो mail आपको check करने है साथ के साथ hoclindia.com इस website को आप समय समय पर क्या करते रहें regular check करते रहें आरे बात समझ में उससे पता लगेगा आरे टेस्ट होगा या interview होगा या सीधर से document verification के बाद shortlisted बच्चों को यहां पर job के लिए appointment मिलेगा clear होगा है ध्यान अगना form बढ़ते समय आप किसी पकार की कोई mistake ना करें क्योंकि document verification या interview में आपको भूला लिया तो अगर आपने किसी पकार की कोई mistake या गलत सूचना उनको देखकर आपने नोकरी को प्राफ्त किया है तो नोकरी मिलने के बाद भी after joining the company company में join करने के बाद भी cross checking अगर हो जाती है तो आपको वहाँ पर आपको candidature यानि कि आपका जो नोकरी जा परण्डमेंट था वो cancel हो सकता है क्लियर हो रहा है अगर आप गोर्मेंट सेमी गोर्मेंट या PSU सेक्टर में काम कर रहे है तो आपको एहनों से लगाने पड़ेगी और ये जो PSU गोर्मेंट और और आपके पास अनुभव है ये minimum कम से कम 2 साल का होना चाहिए आरिबा समझ में क्लियर हो रहा है फोर्म अगर बात करें तो 11 फर्वरी से पहले-पहले आपको एपलाई करना पड़ेगा वेबसाट ये दे रहे कि ये लिंक कहां मिलेगा मैं आपको बता दिया क्लिक करके एक बाद फिर ये करनेंगे है पड़ेगा आपको एंटर करनी है और साथ-साथ आपका जो रिक्वाइड डोक्युमेंट्स वगरा जो मांगे है वो आपको अपलोड करने है धियान रखना आप फोर्म बढ़ते समय आपका पूरा नाम वेसा ही होना चाहिए जेसा आपका matriculation या second day examination दसवी या वारवी में था क्लिर हो रहा है फीस के अगर बात करने तो भईया फीस यहाँ पर पंदरा सो रुपे है अन्रिजर्व केटेगरी के एकोडिंग लेकिन वेकिंसी यहाँ पर आपको फोर्म बनने के बाद में प्रिंट आउट अपने पास रख लेना है ताकि जब भी आपको कोल के जाए बुलाया जाए आपके पास यह प्रिंट आपके पास होना चाहिए मैंने आपको स्टाइटिंग बताया था कि आपन यहाँ पर क्लिक करते हैं इस प्रकार से आपके यहाँ पर पेज आपका ओपन हो जाता है तो ओपन होने के बाद में क्या होगा यह पूरी वेकिंसी के डिटेल है यह मेरे काम की सबसे नीचे दिए हुई है कहां है साथ के नंबर पर यहाँ क्या सेनियर सांटिफिक ऑफिसर यहाँ पर वेकिंसी के आडी हो गई है ऐसी काडिगर के लिए एक पॉस्ट हो गई है और यहीं पर आपको क्लिक यह टू रिजिटर और अप्लाई यहाँ पर आप टिक बटन करोगे आरिवा समझ में इस बॉक्स पर टिक लगाओगे उसके बाद आपने यहाँ पर क्लिक कर देना है त कि आपके उन प्रश्णों के जवाब हम दे सके बाकी वेकिंसी के बार में एक सुर्म को पता लगा है दूसरों को बताइए कि वीडियो को शेर कर लीजेगा और अगर आप इन में से किसी परकार के वेकिंसी के तैयारी कर रहे हैं अगर आप नेट गेट या पीजिटी है क्योंकि ये ओफर जो चला रहा है है इसके बाद दुबारा ये ओफर बड़ा ओफर जो हम नहीं लाएंगे धियाना कियेगा है ना तो जितना हो सके वीडियो को शेर करना और साथ में मैं बता दिया था आपको फ्री वाला कंटेंट आपके लिए है ही सही वो तो अवेले इसी परकार के जानकारी जो सिर्फ और सिर्फ आपके ही तो जुड़ी हुई है वो सब आपको समय के साथ अपडेट होती हुए चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ तब तक के लिए जैहन